तो दोस्तों, क्या अब तक आपने कुछ ऐसी सेटिंग्स अप्लाई की है अपने कैमरे में जिससे कि आपका जो सेंसर है वो लाइट को मैनेज करे? मींस आपके सेंसर पे किस हिस्से में कितनी लाइट चाहिए, क्या आपने पहले कभी सेटिंग्स को अप्लाई किया है? और ख़ासकर अगर आप फोटोग्राफी शूट करते हो तो ये सेटिंग आपके लिए बहुत ही कमाल का होने वाला है। तो खासकर अगर आप कुछ ऐसी फोटोग्राफी कर रहे हो जहाँ पे आपके पूरे फ्रेम पे कहीं 50% पे आपके सब्जेक्ट है और कहीं 10% में आपका सब्जेक्ट है, अगर आप उसे हाईलाइट करना चाहते हो तो आपको कैमरे को कमांड देने होंगे कि आपका जो लाइट है, मेजरली जो लाइट है उसको वहाँ पे ज़्यादा हाईलाइट करे आपके सब्जेक्ट पे। खास यही है, सेंसर लाइट को मैनेज करता है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली आई बटन को प्रेस करेंगे तो मीटरिंग का, मीटरिंग काफ़ी कमाल का फीचर्स है। इस पर मैं एक लॉन्ग वीडियो बनाऊंगा प्रॉपर एक्सप्लेन करने के लिए। तो इसको अगर मैं ओके करता हूँ तो सबसे पहले देखिए matrix metering, centre weighted, spot और ये हो रहा हाईलाइट वेटेड मीटरिंग का भी उसमें ऑप्शन देखने को मिल रहा है। मैट्रिक्स का यूज़ करते हैं अगर आप ये चाहते हैं कि मेरा जो लाइट है पूरे सेंसर पे अच्छे से काम करे 100%, तो आप मैट्रिक्स पे ही रहने दीजिएगा, इसको हटाइएगा मत। जैसे लाइक वेडिंग वेडिंग पे आप स्टेज स्टेज या फिर शूट करते हैं। उसके बाद आ जाता है ऑप्शन आपका सेंटर वेटेड मीटरिंग आ जाता है। इसका मतलब है कि आप खासकर पोर्ट्रेट शूट करते हैं और अगर आपको ऐसा लगता है कि बैकग्राउंड में लाइट ज़्यादा है और फेस पे थोड़ी कम आ रही है, तो आप क्या कर सकते हो, कैमरे को आप सेंटर वेटेड पे लेके सेलेक्ट कर सकते हो, तो कैमरा आपका 50% मान के चल सकते हो, सेंसर पे लाइट को मैनेज करेगा, बाकी एरिया पे कम करेगा। तो खासकर पोर्ट्रेट फोटोग्राफी के लिए ये सेटिंग काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो दोस्तों अब बात करेंगे स्पॉट मीटरिंग के बारे में। अब देखिए स्पॉट मीटरिंग काफ़ी ज़्यादा आपको ऐसे ही पता चल जा रहा है, काफ़ी स्मॉल या फिर माइक्रो सब्जेक्ट लाइक ज्वेलरी की फ़ोटो शूट करना चाहते हो, किसी प्रोडक्ट की फ़ोटो शूट करना चाहते हो, तो ऐसी जगह पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। और ख़ासकर अगर किसी बड़े एरिया में से किसी एक छोटे से स्पेस को लेके अगर आप हाईलाइट करना चाहते हो तो वहाँ पे आप स्पॉट मीटरिंग का यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जो लास्ट में जो सेटिंग्स है हाईलाइटेड वेटेड मीटरिंग ऑप्शन देखने को मिलता है, खासकर स्टेज पे जब आर्टिस्ट परफॉर्म करते हो और वहाँ पे देखा होगा आपने ऊपर से स्पॉट लाइट से उनको हाईलाइट किया जाता है, तो वहाँ क्या है उनकी फ़ोटोग्राफी शूट करने के लिए, आपके सब्जेक्ट को हाईलाइट करने के लिए ये वाले सेटिंग्स का आप यूज़ कर सकते हो। तो इस सेटिंग से आप कैमरे को कमांड दे सकते हो या फिर उनको बता सकते हो कैमरे को अपने कि मुझे पूरे सेंसर पे लाइट चाहिए या फिर मुझे सिर्फ 50% अपने सेंसर पे लाइट चाहिए या फिर 10% लाइट चाहिए। तो ये सेटिंग मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि फ़ोटोग्राफी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित होने वाला है। और एक एग्जांपल तो वाइल्ड लाइफ में खासकर अगर बहुत बड़ा पेड़ है, उसमें मान लीजिए कोई चिड़िया या फिर कोई बाज बैठा है, तो वहाँ पे क्या है कि आप स्पोर्ट्स का यूज़ कर सकते हो, तो कहीं ना कहीं आपका जो सब्जेक्ट होगा वो बहुत ज़्यादा हाईलाइट होगा। अभी लास्ट टाइम एक वर्कशॉप हुआ था तो उसमें एग्जांपल दिया गया था, फोटोज़ भी दिखाई गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा मुझे ये सेटिंग जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब।